So hey everyone welcome back to the Hustlers और एज बीन प्रॉमिस्ड आज की इस वीडियो में हम कुछ इफ एल्स के क्वेश्चन करने वाले हैं। Starting off with a very easy question which is write a program to guess the lucky number. इस प्रोग्राम के अंदर सिंपली यूज़र जो है वो एक नंबर प्रोवाइड करेगा। अब अगर वो एक लकी नंबर हुआ, अब लकी नंबर क्या है, बेसिकली आप ही उसको असाइन करोगे। सपोज़ करो हमने यूज़र को बोला कि आप वन से वन फिफ्टी के बीच में या फिर वन से टू हंड्रेड के बीच में कोई भी नंबर दो, ठीक है, और हमने इलेवन को एज अ लकी नंबर मान लिया, ठीक है। सो हम चेक करेंगे कि अगर यूज़र इनपुट करता है इलेवन तो, तो आ, हम बोलेंगे कि या you have guess the lucky number, और अगर वो नहीं कर पाता है तो हम कहेंगे ट्राई अगेन और we'll just stop the program, ठीक है। कॉम्प्लिकेट नहीं करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। तो let's begin with a boiler plate and थोड़ी गड़बड़ हो जाती है कई बार। नाइस, तो यहाँ पर पूरा आ चुका है मेरा। अब इसके अंदर सबसे पहले हम एक इंट नम करके एक वेरिएबल ले लेते हैं, ठीक है। और मैं यूज़र से क्या कहूँगा कि सीन करा लो आप नम को, ठीक है। तो यूज़र हमारा इनपुट कर देगा। अब मैं इफ़ की कंडीशन यूज़ करूँगा कि अगर हमारा जो नम है, ठीक है, वो इक्वल इक्वल हुआ हंड्रेड के, ठीक है, तो क्या होगा, सी आउट कर दो कि you have guessed, you have guessed the lucky number, and end L लगा लेते हैं हम यहाँ पर। एंड इसके बाद हम सी आउट कर देते हैं एग्जिट फ्रॉम द प्रोग्राम। ये जस्ट एक एग्जाम्पल के लिए है, ठीक है। अब बाद में बताता हूँ आपको ये मैं क्यों कर रहा हूँ, ठीक। एंड ये हमने यहाँ पर लगा दिया, ठीक। इफ़ ये आता है तो ठीक है, एल्स कंडीशन में क्या डाल देते हैं हम, एल्स में हम डालते हैं cout try next time, okay, sweet and simple, end L, and here we go, save it and we run it. So here we go. और इस बार हम क्या करते हैं, हंड्रेड ही पुट कर लेते हैं, चलो ठीक है। सो क्या आ रहा है, you have guessed the lucky number and exit from the program, okay. So अब हो क्या रहा है, जैसे ही हमें नंबर जो है हम हंड्रेड असाइन कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये जो इफ़ का ब्लॉक है, ये जो पूरा जो ब्रैकेट्स हैं इसके अंदर हमारा पूरा इफ़ का ब्लॉक है, ठीक है। तो ये जितनी भी कंडीशंस हैं ये सारी एग्जीक्यूट हो जाती हैं, ठीक है। एक बार और रन कर लेता हूँ मैं इस प्रोग्राम को और फिर देखते हैं। So run it again and हम इस बार इलेवन डाल देते हैं। सो ट्राई नेक्स्ट टाइम। तो अगर हमारा ये कंडीशन ट्रू नहीं हुआ तो क्या चलाओ, एल्स की कंडीशन चलाओ, और एल्स का जो स्टेटमेंट है वो ये रहा, ठीक है। तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट हो रहा होगा हमारा, ओके। सो आपने देखा किस तरीके से जो हमारा इफ एल्स स्टेटमेंट है वो वर्क कर रहा है। I hope आपको पहला क्वेश्चन समझ आया होगा। अब जो इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताने के लिए कह रहा था वो देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं जो इफ़ के जो ब्रेसेस हैं वो हटा देता हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, अब मैं सेव करता हूँ इस प्रोग्राम को। अब क्या स्टेटमेंट चलेगा, लेकिन मैंने इफ़ का जो ब्लॉक था उसे हटा दिया है। अब देखते हैं कि क्या होने वाला है। ऑल्दो इट्स नॉट रिक्वायर्ड कि हर इफ़ के साथ उसका एल्स कंडीशन भी होनी चाहिए, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है। तो मैं सिंगल भी इसको चला सकता हूँ। So let me just give a wrong number which is like one one two.
Let's this this is the answer. Okay, तो ये क्या कर रहा है बेसिकली, इफ़ का जो ब्लॉक है अगर मैं इस ब्लॉक से हटा दूं, ठीक है, इफ़ अगर मैं कर्ली ब्रेसेस जो थे मेरे वो हटा देता हूँ तो इफ़ के साथ जो उसके नीचे वाली लाइन है, जस्ट उसके बिलो वाली जो लाइन है वो ही एग्जीक्यूट होगी, उसके जो नीचे वाली लाइन है वो नहीं होगी, ठीक है, वो जस्ट एक प्रोग्राम हो जाएगा, वो जस्ट सी आउट कर देगा, ठीक है। आप हंड्रेड डालोगे तो भी ये एग्जीक्यूट होगा, आप कुछ और नंबर डालोगे तो भी एग्जीक्यूट होगा। तो बेसिक सिंपल कॉन्सेप्ट मैं ये समझाना चाह रहा था इसमें कि इफ़ का जो ब्लॉक है, ठीक, अगर ट्रू होता है तो पूरा ब्लॉक चलता है, अगर आप ब्लॉक नहीं लगाते हो तो इफ़ के जस्ट नीचे जो स्टेटमेंट है वही एग्जीक्यूट होता है। I hope आपको समझ आया होगा। Let's jump to the next question. तो इस वाले क्वेश्चन में क्या है यार कि हमको चेक करना है कि whether a given number is positive, negative और ज़ीरो। तो बेसिकली एक यूज़र है, वो इनपुट कराएगा कोई नंबर और हमें प्रोग्राम के थ्रू ये बताना है कि जो यूज़र ने नंबर इनपुट कराया है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है या फिर ज़ीरो है। सो लेट्स मेक इट। सबसे पहले एक इंट एन मैं यूज़र से इनपुट ले लेता हूँ और सीन करा लेता हूँ मैं एन को। इसके बाद मैं कंडीशन चेक करता हूँ, और कंडीशन कैसे, if statement की मदद से, कि if, uh, n is greater than zero, ठीक है, अगर हमारा एन ग्रेटर होगा तो सी आउट कर दो कि नंबर इज़ पॉजिटिव, और यहाँ पर इफ़ कंडीशंस मेरी पूरी हो गई है। और एल्स इफ़ यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा, ठीक है, एल्स इफ़ में क्या डालता हूँ कि अगर एन लेस देन ज़ीरो होता है मेरा तो सी आउट कर दो कि नंबर इज़ नेगेटिव। अब ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई हैं हमारी। अब आखिरी कंडीशन बची ज़ीरो को कैसे चेक करेंगे, तो just put else condition and here we go, and यहाँ पर हम सी आउट कर देते हैं, बिकॉज अब हमें कंडीशन चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज हमने अगर कोई नंबर पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव नहीं है तो ऑफकोर्स वो नंबर ज़ीरो होगा। सो हम कोई कंडीशन चेक नहीं कर रहे हैं, इसलिए एल्स कंडीशन के अंदर हम सी आउट सीधे करा देंगे कि the number is zero. Let's just save the program and I just run it, and here we go, eleven, number is positive, right? And let's just enter zero, so the number is zero. And let me just put one more number which is the negative one, um, minus three. So it says number is negative, so the program is running fine. चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इस वाले क्वेश्चन के अंदर क्या करना है यार, हमको एक आईडी इनपुट करानी है यूजर से। अगर आईडी ठीक होती है then we have to enter the password. अगर पासवर्ड ठीक होता है then we have to print something on screen like welcome to the hustlers, anything we can print. Okay, so, uh, सबसे पहले हम आईडी एंटर कराते हैं, तो इंट आईडी बना देता हूँ एक, ठीक है, एंड, uh, उसके बाद मैं यूज़र से सीन करा लूँगा आईडी को, ठीक है, ये सीन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, चेक करना है कि हाँ आईडी ठीक है या नहीं है। तो आईडी जो होगी वो होगी हमारी one two three four, let suppose ये रख लेते हैं। तो if ID equal to equal to one two three four, ठीक है, तो, अ, सबसे पहले सी आउट कर देते हैं कि एंटर द पासवर्ड, ठीक है, एंटर द पासवर्ड।
Okay, and here we go. अब क्या करना है, इफ़ की कंडीशन फिर से लगानी है। अब हम पासवर्ड एंटर करते हैं और पासवर्ड अगर करेक्ट होता है तो पासवर्ड के अंदर welcome to the hustlers print करो और वरना कुछ और करो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पासवर्ड लगाएंगे। तो, अ, इफ पासवर्ड एंड इसको मेरे को ऊपर डिक्लेयर करना पड़ेगा इक्वल टू इक्वल टू। अब पासवर्ड हम क्या रख सकते हैं, पासवर्ड रख सकते हैं लेट सपोज 0000। ओके नाइस, बहुत आसान पासवर्ड है। So we have to go inside it. यहाँ पर हमें सी आउट करना है welcome hustlers. नाइस, अब ये तो हमने कर लिया। अब इसके एल्स कंडीशन में क्या हो कि अगर हमारा पासवर्ड रॉन्ग इनपुट कराता है कोई यूज़र, उस कंडीशन में क्या होना चाहिए। तो यहाँ हम एल्स लगाएंगे और हम एल्स की कंडीशन में सी आउट करा देंगे you have entered the wrong password. Okay, ये हमारा, अ, हो चुका है प्रोग्राम, लेकिन अभी भी इसके अंदर एक एल्स कंडीशन बाकी है। क्या बाकी है कि अगर यूज़र जो है वो आईडी गलत देता है तो उसके लिए हम एल्स यहाँ पर लगा रहे होंगे। फॉर एल्स का जो कॉम्बिनेशन होता है वो इस तरीके से होता है कि जो एल्स होता है वो इफ के जो सबसे करीब है उसके इफ, ठीक है, उससे एसोसिएट होता है। फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो एल्स है इसके सबसे पास कौन सा इफ है, ये वाला। तो ये जो एल्स पार्ट है ये तब रन करेगा जब ये वाली इफ कंडीशन रॉन्ग हो जाएगी। ओके, तो ये जब इफ कंडीशन रॉन्ग होगी तब ये एल्स वाला पार्ट चलेगा। और इसके सबसे करीब कौन सा है, ये वाला। ओके, तो ये तब चलेगा जब ये वाली कंडीशन रॉन्ग हो जाएगी, ठीक है। तो हम इसकी कोड लिख लेते हैं कि you have entered the wrong code. Okay, one second, one second, one second, we have to, uh, enter here cin, cin, cin password. So we have to, yup, so यहाँ पर हमने पासवर्ड एंटर करा लिया है। Okay, so all set, program run करके देख लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले मैं एक पासवर्ड एंटर कराता हूँ अपनी आईडी का, 1234 करेक्ट पासवर्ड है, ठीक है। अब पासवर्ड एंटर करा लेते हैं। पासवर्ड मेरा 0000 है। Okay nice, welcome to The Hustlers, ठीक है। अब रॉन्ग सिचुएशन भी एंटर करा के देख लेते हैं कि क्या होने वाला है। तो रॉन्ग सिचुएशन के अंदर सबसे पहले मैं पासवर्ड गलत डाल देता हूँ, 123, let suppose enter the wrong ID. Okay, so जैसे मैंने आपको बताया था कि, अ, ये जो एल्स है नीचे वाला, ये वाला एसोसिएट होता है, ये वाला सॉरी, ये वाला एसोसिएट होता है इस वाले इफ से, और ये वाला जो एल्स है ये तब चलेगा जब ये वाला पासवर्ड वाली जो कंडीशन है ये गलत हो जाएगी। सो ऑलवेज रिमेंबर, जो भी इफ का एल्स होगा वो एल्स उस इफ से एसोसिएट होगा जो सबसे पास होगा उसके। Okay, nice and simple, I hope you get the point. Now moving to the next question.
सो, इस वाले क्वेश्चन के अंदर हमको क्या करना है, सेकंड लार्जेस्ट नंबर निकालना है बिटवीन थ्री नंबर्स। तो अगर मैं बोलता द लार्जेस्ट वन वो भी थोड़ा सेम होता, बट, uh, मैंने सोचा थोड़ा ट्विस्ट ऐड कर देते हैं। तो इस बार हमें सेकंड लार्जेस्ट नंबर निकालना है। तो स-, सबसे पहले इसको करने के लिए क्या करेंगे, हम बॉयलर प्लेट ले आते हैं अपनी, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, बेसिकली, अ, तीन वेरिएबल को हम असाइन कर लेते हैं जो हम यूज़र से इनपुट ले रहे होंगे, ए बी और सी, और यूज़र से इनको सीन करा लेते हैं। अब जब ये एंटर हो गए हैं, अब इसमें इफ़ कंडीशंस हम कैसे लगाएंगे वो मेन पार्ट है। तो अब सबसे पहले इसको करने के लिए क्या करते हैं कि हम ए को सबसे बड़ा मान लेते हैं, ठीक है। लेट सपोज ए सबसे बड़ा है, तो कंडीशन लगाते हैं A is greater than equals to B and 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 A is greater than equals to C, okay. तो अब क्या होगा, अगर ए इन दोनों से बड़ा है, इसके अंदर फिर से एक इफ़ कंडीशन लगाते हैं कि ठीक है ए तो बड़ा हो गया, लेकिन अगर इफ कंडीशन में B is greater than equal to C हो, ये कंडीशन ट्रू हुई तो सी आउट क्या कर दो, B is the second largest number, okay. और इसके एल्स पार्ट में हम डाल देंगे कि, अ, C is second largest number. So I hope आपको ये वाली चीज़ समझ में आई होगी कि अगर ए बी से बड़ा है और ए सी से बड़ा है तो अल्टीमेटली ए तो सबसे बड़ा ही हो गया, ठीक है। लेकिन अंदर हमने उस इफ़ की कंडीशन के इफ़ और लगाया, क्यों कि अगर बी सी से बड़ा है तो, तो बी सेकंड लार्जेस्ट है, एल्स कंडीशन हमारा सी सेकंड लार्जेस्ट है। करना है कि, अ, लेट अस सपोज बी सबसे बड़ा एलिमेंट है, तो if B is greater than equals to A and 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 B is greater than equals to C, okay. तो इफ़ की कंडीशन लगा देते हैं, अगर A greater than equal to C हुआ तो क्या करो, A is the second largest, और एल्स कंडीशन में डाल दो फिर से C is the second largest. I hope इस बार आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। एल्स कंडीशन में हम डाल देंगे C is the second largest, okay. So here we go. अब हमने ये तो चेक कर लिया कि हमारा ए भी सबसे बड़ा हो गया और बी भी सबसे बड़ा हो गया, लेकिन अभी भी जो है हमारी कंडीशन, अ, छोटी है, ठीक है। मतलब अभी भी हमारी जो कंडीशन है वो फुलफिल नहीं हुई है। तो अब, अब क्या करना है, अब मान लेते हैं कि C is the largest number of the three. अगर इन दोनों कंडीशंस को फुलफिल करके आया है तो सब बिल्कुल एग्जैक्ट सी बात है कि सी ही सबसे लार्जेस्ट होने वाला है। क्या करना है, अब एल्स इफ की कंडीशन लगानी है, एल्स if, एंड इस कंडीशन के अंदर डालेंगे A is greater than, uh, equal to B, and यहाँ पर सी आउट कर देंगे हम कि A is the second largest number, ठीक है। तो यहाँ पर हम ए राइट कर रहे होंगे एंड here we go, ठीक है। और ओ, ओके, यहाँ पर भी एल्स इफ आना है, सो इसको भी करेक्ट कर लेना प्लीज़। यहाँ पर एल्स इफ आना है बिकॉज हमने यहाँ पर इफ कंडीशन यूज़ की थी, तो यहाँ एल्स इफ आएगा, ओके।
नाउ अगर इसकी एल्स कंडीशन चलानी हो, ठीक है, एल्स इफ में तो हमारा ये पार्ट आ गया, तो अब एल्स कंडीशन लगाते हैं और एल्स कंडीशन के अंदर हम क्या दे रहे होंगे कि अगर ये सब ट्रू नहीं है तो फिर से भाई हमारा B is the second largest number, ठीक। आई होप आपको ये प्रोग्राम क्लियर हो गया हो और अब ये प्रोग्राम टोटल पूरा हो चुका है। एक बार अगर इसमें इसको समराइज़ करूँ तो सबसे पहले हमने ए को सबसे बड़ा माना है, ठीक है, और कंडीशन चेक कराई है। एंड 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 जो ऑपरेटर होता है यार वो ये कंडीशन चेक करता है कि जब तक ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन ट्रू नहीं हो जाती तब तक वो इफ ब्लॉक के अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर और की कंडीशन लगाता तो अगर एक ट्रू होता तो भी चला जाता, बट अभी क्या हो रहा है एंड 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 लगाने से, मतलब एंड ऑपरेटर लगाने से दोनों कंडीशन को ट्रू होना ज़रूरी है। तो अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो हम अंदर आते हैं। अब चेक करता है क्या कि b greater than equal to c है, अगर हाँ है तो यार बी सेकंड लार्जेस्ट हो जाएगा और एल्स कंडीशन में मैंने डाल दिया सी लार्जेस्ट है। यही सेम कंडीशन मैंने बी के साथ की है, बी को सबसे बड़ा माना है। प्रोग्राम को रन कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक नंबर डालता हूँ four and twelve and eleven, तो आंसर आना चाहिए eleven. So eleven is the second largest number, answer हमको मिल चुका है। आई होप आपको प्रोग्राम जितने भी हमने सारे इफ एल्स के बनाए थे वो सब पसंद आए होंगे। एंड uh, के अलावा भी यार काफ़ी सारे क्वेश्चंस की पीडीएफ का लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ, ठीक है, उनको प्रैक्टिस करना, क्विज भी है उसके अंदर, उसको भी ट्राई करना। uh, इन सारे क्वेश्चंस को करने के बाद आई होप आपको पता चल गया होगा इफ एल्स पे हम किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट में पूछना, and if you like this video make sure to like it and comment down अगर आपका कोई भी क्वेश्चन में डाउट वगैरह है, विल मेक श्योर कि हम उसको आंसर करें। And please share this video. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, till then keep learning, keep hustling, bye.